आजी के दिन 28 दिसेंबर 1885 को मुंबई में कॉंग्रेस पार्टी की निव रखी गई थी कॉंग्रेस पार्टी को बने हुए आज 137 साल पूरे हुए आजादी के बाद कॉंग्रेस पार्टी का सफर आधुनिक भारत की कहानी कहिता है और ये इध्यास है इन वर्षों में भारत के हर सफर माइल्स्टोन पर आपको कॉंग्रेस की भारत लिखी रहे दी ये मोका एक और वज़े से महतुपूर्ण है क्योंकि इस वर्ष कॉंग्रेस सेवादल अपने सब्वे वर्षों में प्रवेश कर रहा है सेवादल के सातियों को मैं बहुत बहुत बदाई देता हूँ भारत की आजादी के आसपास कई दूसरे देश भी आजाद हुए थे लेकिन बहुत से देश में सत्ता की बागडोर ताना शाही ने ले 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 भारत न सिर्फ सफल और मजबूत लोगतंतर बना बलकि कुछ ही दस्कों में हम आर्तिक, नूकलियर, मिसाइल, स्टाइडिजिक के छेत्र में सुपरपावर बन गए क्रसी, सिक्षा, मेडिकल, आईटी और आईटी सेक्टर में भारत दुनिया के टॉप देशों में से शामिल हो गया है ये सब अपने आप नहीं हुआ, ये कॉंग्रेस की लोगतंतर में आस्ता के कारण हुआ है सभी को साथ लेकर चलने की हमारी आइडालोजी के कारण ये सब कुछ हुआ है विद्ञान, विद्ञान में हमारा विश्वास को चलते हुआ उस समिदान में पूरी आस्ता की वज़े से जो सब को बराबरी का अधिकार और बराबरी के मुखे देने की गैरंटी हमारी समिदान देती है आज भारत आगे बढ़ा क्योंकि कांग्रेस ने गरीब वन्चीत दलीत समुदायों की हजारों सालों की जंजिरे काटने का सहास दिखाया आजादी को हर नागरीक तक पहुँचाने का द्रड़ संकल लिया और उस दिशा में आगे बढ़ने की इमानदारी के साथ कोशिश की गांधी जी ने राजनीतों वसत्ता की परिक्रमा के रूप में नहीं देखा बलकि सामाजिक सुदार, छुआच्छूत के विरोध, आर्तिक स्वालंबन, बराबरी के अधिकार, सामप्रदाइक्ता के विरोध, पुरुष प्रदान के विरोध जैसे विश्यों को रोजमरी की राजनीती से जोड दिया गांदी जी के नेत्रोत में जवरलाल नहरुजी, सरदार पटेल, डाक्टर राजेंद पुरसाथ, मौलाना आजाद, सुबास्चंद्र भोस, कामराज जैसे नेता सामने आए सरोजनी नाइडू, अरुना असरवली, राजकुमार अमृतका और जैसे महिलाय नेताओं नाम घर घर पहुँच गए आजादी के अंदोलन के दोरान की कॉंग्रेस ने कराची प्रस्ताव पास किया और समीदान की मूल आत्मा कैसी होगी ये तै कर दिया यह प्लानिंग कमेटी बना कर आजाद भारत में विकास का ब्लू प्रिंट तैयार कर लिया इसी तैयारी के कारण जब हमारा राश्क स्वतंत्र हुआ तो बिक्रा नहीं बलकि मजबूती से आगे ही पढ़ता गया सब को साथ लेकर चलता गया भारती लोगतंत्र को मजबूत रखने के लिए नेरु जी ने अपनी पहली क्याबिनेट में चौदा में से पांच मंत्री गैर कांग्रेसी दलों के नेदा थे यह दर्शाता है सब को लेके चलने का एक उसूद भारत की सिमाओं की रख्षा भारत के सामाजिक ताने बाने की रख्षा सभी नागरिकों के अधिकरों की रख्षा जनता के लिए सिख्षा, रोजगार और रख्षा और देश में वईद्यानिक सोच की रक्षा यही कॉंग्रेस का संकल्प है सोनिया गांदी जी के अद्देक्षकाल में जब हमारी उपे की सरकार बनी थी तब RTI, RTE, Food Security Act, Narega, Forest, Rights, भूमी अधिगरन कानून यह सब कॉंग्रेस की विचारदारा की चाप जनता पे और देश पे छोड़ा है भारत की मूल भावना पर लगातार प्रहार हो रहा है नफुरत की खाई देशवर में खुदी जा रही है लोट, महंगाई, बेरुजगारी सित्रस्त है लेकिन सरकार को इसके बारा में कोई चिंता नहीं है हमें कॉंग्रेस पार्टी को इंक्लूजिनिस बनाने के लिए युवाओं और महिलाओं को, वंचित तपकों को, बुद्धी जीवियों को जोड़ना होगा